स्वागत आप सभी का एक नई वीडियो में और जैसा कि आप देख सकते हैं मैं हूँ अभी न्यूयोर्क की फाइनेशियल डिस्ट्रिक्ट या फिर वाल स्ट्रीट पर यह देखो अभी मैं जस्ट मेट्रो से बार निकलाऊं वाल स्ट्रीट के इधर वो मेट्रो सेशन था जो वो चार था काफी टाइम से कि हम साथ में वर्काउट करें एक वाली और मैं पूरा दिन वीडियो रिकॉड कर रहा था नियूयोर्क में इधर उदर पर उसने धक्का किया कि आज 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 तो मैं सोचा चलो चलते ही है मेट्रो से भी बाहर निकलाऊ आपको यहां की दोस्त की बिल्डिंग है वो है वन टीप ब्रॉड फ्रीट स्टैच्व अफ लिबर्टी भी यहां से दूर नहीं है मतलब दिखता है मेरे दोस्त की बिल्डिंग में उपर से देखो ना और पास में स्टेटन आइलेंड है और बहुत जादा रेंट्स है इधर मतलब में इन लग काप इसे एक तरह से कहसे तो नुई यॉर्क का फाइनेंशिल कैपिटल होगी तो आप समझी सकते हो लिओ अड्रेटी मेरी वेट कर रहा है तो वो बिल्डिंग के निच्चे ही खड़ा है और यही वाली बिल्डिंग है इतर वीफ देख़ा है दरसल इदर ना एक वो लड़की का स्टैचूस है जो पहले वाल स्ट्रीट के बुल के साथ होती थी अब उसको लग कर दिया इदर लगा दिया तो लोग ना इदर उसे दाथ फोटो किचाने आते है दिखातों आपको देखो सामने है यह इदर अमरीका के जंडे और वो जो साथ में बिल्डिंग ह इस ट्रीट कानाम ब्रोड स्ट्रीट है और यह वो लड़की है जो मैं कहा रहा था इसी दाथ फोटो किचाते है लोग यह आपके आपके यह सारे टूरिस्स ही है जो इदर रहते है देखके ही बिता लग रहा होगा आपको यह है बिल्डिंग जिसमें अपने को जान है Leo बूर मैं लॉपी मैं यह नीचे आपर बाला यह है विल्क अलो यहाहाँ यह लिए लूल्हो यह से मापैंगे यह यह लूइ लू Üू लूँ यहीеш लूम इम टेका हूलि है , अलवर्क ब्सूआ तो और में रिक्ट करिया है, पालसे हिस प्राइट रिक्राम, मैं 20 बट BT लेती जो खंभी है, जो से लेर्फ़ बर में बे थांट एक मच वेख वेच्ट वेक्ट् Safari नियर र की तौपल अच तरो फैंज छेंगो rua नहीं में रहां स वो थेखेट की पूस्पोन करें पूस्पोन करें अबटेजिये पूस्पोन अब तो यह जैने तो वीडियो बागे बदने सपले मैं आपको रिमाइंड करा दूँम है पूरी दुनिया पनी फेवरेट क्रिकेट टीम को सपोर्ट करने वाली और आप भी इंडिया को परी मैच पे सपोर्ट कर सकते हैं बस आपको जो मैचेज है उनके रिजल्ट परी मैच पे प्रेडिक्ट करने है जस्ट अ कबल अफ क्लिक्स एंड यूरे इंड गेम पेशल लिंक पे जाओ और वहां से रिजिस्टर करने पे आपको मिलेगा 500 परसेंट का डिपॉजिट बोनस तो आपको उस ICC World Cup Cricket Tournament के रिजल्स प्रेडिक्ट करने है 3, 4, 5, 6, 22, 23, 24, and 25, 20, ah super man that was so cool, that's so cool ha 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 कुँ मैं खुड़ा सा वर्म अप कर लेता हूं एक्षाइ स्टार्ट करने से पहले स्टार्ट क से आसु मत दो, रुख यह खरते जो मनी दार और बाकि है दो आइनमिक स्टार्ट करने जी है तो यह यह जीम है काफी बड़ी जीम है अफिछी बडिया जीम है है, बिल्डिंग के जीम के वह साब से तो अब ये अपार्टमेंट भी दिखाऊँगा वर्काउट के बाद आपको लियोगा और उसका रेंट भी बताऊँगा मेरे को गड़नी है डेडलिफ्ट तो अपनी ये रॉड ले ले लेते आदो मेरे को ना एक्चुली डेडलिफ्ट करें दो महीने हो गए लास्टाइम मैंने फ्रांस में करी एक जिम में नीम्ज में और तब मैंने एक सोच से किलो से दस रेप लिये थे अभी मेरा बॉड़ी बेट 96-97 है मतलब मैं अपनी पूरी स्ट्रेंथ पे नहीं हो अभी आप है, आप है. कीरिल को दश्ञें कर लो benefiting को कोच है इसे मेरे दोस्ती हो गडिए कल मेरी मेक्षिको की फ्लाइट है सूबह वो मैं चोट नहीं काना दा दा तो इसले मैं अवीड़ नहीं करूँ ट्रावल करते टाइम आप भी जान रहें कभी जादा अवीड़ सेक्साइज मत करो क्योंकि चोट लगी तो आप गरपे नहीं हो इतने बैग्स आपके पास हो क्या आप ट्रावल कर रहें तो कभी भी ये रिस्ट मत लो हमेशा हलके बेट से करो तो क्योंकि मैं डेड्लिफ्ट कर रहा हूं उसका परबजी क्योंकि मैं डेड्लिफ्ट तोरे से लेना बिल्कूल ठेक रहा हूं तो डेड्लिफ्ट सो मैंने कर ली स्ट्रेंथ डेफिनेटली कम हुई है पहले से 160 से मैंने लिए से सेट्स कितने चार रेप पाच रेप छे रेप बस इतन ही आए और निकल दाते पर मैं रिस्क लेकर आकरी खेतना मिचा रहा था अगी डेड्लिफ्ट करके मज़ा आ गया काफी टाइम बात करी थी मैंने आपकगे बताया था मैं सुम्मू और कंवेंशनल दोनों All dirt करता हूं सुम Makes59th着 क्रोट कंवेंशनल में यूवपर उठता है और सुम्मू में पैर ऐसे खोल के जैसे मैंने आज जो करिया, तो काफी दाइम हो गया था, लास्ट ताइम मैंने सुमु ही करिए लेकिन छिफ दाता हूं जाता हूं अधर स्मिथ मशीन है तो समिथ मशीन में थोड़ी बहुती है डेल लिफ ट्रें हो जाती है, तो मेरा मन्धा सुमु करने का अए आज अज अल ऩल्डेर श्रावाट? पुमके दोवेद ट्लावाट नवाट में जग रिया तो में लगा जा मेंगे आड़ाइख तो आटावाट कर दो हैं K-A-E Okay, so I will mention it in the video Awesome, perfect Anyone who is visiting New York needs to get a transformation done This is the guy you should be getting in touch with Leo, what's your username on Instagram? Leo, L-I-O, Slama, S-L-A-M-A So if anyone wants to invest in his business Or if anyone wants to start a business This is the guy you have to contact Back to me No, no, don't record me Don't record me Why? I'm not ready My hair is not fixed Why are you so late? Come on, answer me Some people have jobs, you know They don't just mess around like you do, you know Vitaly and I had a pool of competition When Vitaly came to our video Okay, just say whatever you want to say Can I speak English? That works So Vitaly came a bit late So rude So we were supposed to work out together But Vitaly No, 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 I was supposed to We called each other at 3 o'clock And I told you I would try to come But I wasn't able to come Because I had business to do, you know What is it? Our plan was that We will do 4 or 7 workouts But I was Kirill and Leo We took one with Vitaly And they had a business meeting You can tell me New York City All are busy One day One day One day This video was a little different I mean I would like to say I would like to say My personal life I don't like to say This video I would like to show you That I am going to meet The workout So tell me This video is good You are not going to look good You have to see a little bit I would like to see a little bit I am going to do it I am going to never even know With daily vlogging I am going to be with family That is all I love But yes There has been a workout If someone is doing this Maybe my videos I have to do this If I am making a vlog And I will make some efforts I am to make some effort But if you have to see a little casual videos If you have to see a little comments You will like them We will make some videos You will make such videos You will make them You will do this You will go And stretch them और लेट डलबी ज़ो है विडाब्टिक ब कर दो कर दो फिल्डिब रिटी निचाए कि अर्विडिया तो यह तो है। ऍट सब्सक्राइब्ट कि अब गया है। और लिफ्ट में विजाली और लियो कि लीयू कर दें लिफ्ट में बीना कि अज़ानी सकते। बीड आए लियो तुमारॉ पर कॉल पर था लीवी आए लगया दे लगया लगया है वाव ओग सबस्थ लेश भीज़ें हेडे एट टाइट भीज़े लोग्यों मुआ था हूं लोग अपली कर दो को दोू है दो कि लूज़् का या कि लाँ है येली गौर इवली आपक रख शहीं करणा है छली बाहता गर्ना अजया हुआआ है कर दिसे फार मोट व metre मारा में तराप में तराप को सकित क्न controls इनक धोम लोज सकते हम ऑंट ही तथरी कि तथरी कि टो और तूवudर आी वित पूग कि टूवह सकते हैं प्कित अिर तूच हम यादरी पिव bold कप दया, या प्राथी पुची कफड पड्डा हुब तो so for Manhattan my place usually one bedroom is 650 to 750 square feet like standard 500 is pretty small and two bedrooms should be quite bigger yeah but we are at the stock exchange here so the average would be five thousand dollars for a month single room apartment in which area is 500 square feet and how big is it? five thousand US dollars is like more than four and a half lakh Indian rupees I mean like four fifty thousand Indian rupees which is a lot meaning one bedroom is 40-40 lakh rupees and 500 square feet in that area and we talk about two bedrooms in that area is around 800 square feet and how much is the rent for the two room apartments? it could be up to ten thousand it could be up to ten thousand and people here are also the same if you have 4-4 lakh rupees to rent then you have 10-15 lakh rupees to rent you must be earning a lot because you are paying so much rent here but you don't pay any other maintenance fees or anything like that everything is included so everything is included yeah which is good you don't have to do anything yeah and I don't earn anything I'm an entrepreneur so I don't have a salary I don't have a proper salary so this is where the office has stock exchange so that's why you are watching the vaults this is so fancy side area and this is where the rent is built and here is the statue of liberty we can see the statue of liberty on top of the roof we can see the statue of liberty right so now we are coming to the statue of liberty oh yeah it's cold oh yeah it's cold what are these buildings that's bank of new york bank of new york that's a skyscraper you see the back of it there it's pretty cool right yeah it's pretty awesome so that's the roof of the stock exchange like not a lot of people can have this shot yeah this is very unique this is wall street here this is broad street and this is the world trade center right there there is world trade center this is wall street below and this side is broad street look at the skyline they don't want you to take pictures of the roof of the stock exchange but we just took a video really? it's okay the stock exchange we didn't have to take a photo but we made a video because it was looking from this building for 2-4 days there was actually a party that Leo organized there I met Kirill and many people from there so Leo thank you so much and the party was really nice that was good I mean thank you for having me the party thank you so much bro thanks see you soon this is Vitaly's electric skateboard so let's do a thing right like a little competition see who gets faster to Bryant Park nah I mean nah let's go I know you'll be late you're always late I don't trust you anymore let's see so this was today's video let's do it I hope you'll like it if you don't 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 like it and now let's take the metro to Bryant Park tomorrow I'm ready for my maximum flight I'm ready for my maximum flight let's see I told you I can't come until 4 pm I told you that he's saying that I'll go from the metro and he'll be on the skateboard and who will go first are you coming or not? I am but I'm pretty sure you'll take too long to be there okay bro bye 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 bye